Jai shree shyam दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे YouTube channel Ghumakkad manav में। तो आज की हमारी ये वीडियो खाटू श्याम जी की यात्रा की होने वाली है, तो इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखिए। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हमारी इस वीडियो को।
तो भाई अभी रात के एक बजे रखे और हम पहुंच गए हैं खाटू श्याम के द्वार पे। अभी आसपास कहीं होटल लेंगे और फिर वहाँ सुबह दर्शन करेंगे। कह रहे हैं कि सुबह छः बजे द्वार खुलेंगे मंदिर के। और यहाँ देख सकते हो रात के एक बजे भी टैक्सी वगैरह सब मिल जाएगी। तो यहाँ पे अगर आपको फ़ोटो खिंचवानी है तो फ़ोटो भी खिंचवा सकते हैं, बिल्कुल खाटू श्याम के द्वार पे। एक बजे भी आपको काफ़ी भीड़ नजर आएगी यहाँ पे और सभी फोटोग्राफर के लिए खड़े हैं यहाँ पे। म्यूजिक बजता सुनाई दे जाएगा आपको। अगर आपको अपने यहाँ पे थ्री सिक्सटी डिग्री वाली वीडियो बनानी है तो वो भी बना सकते हैं।
जिसका चार्ज ये आपसे हंड्रेड रुपीज़ लेंगे और वीडियो आपकी एक या डेढ़ मिनट की बनाकर दे देंगे। तो दोस्तों अब टाइम हो गया सारी थकावट को दूर करने का, गर्मा गर्म चाय पीकर।
तो वही होटल लिया, होटल ग्लोरियस, चौदह सौ रुपये में आठ जनों के लिए। अंदर से दिखाता हूँ आपको, ऊपर चल के रूम भी दिखाऊंगा। तो भाई ये रूम है, थ्री बेड और दो गद्दे और आएंगे अभी चौदह सौ रुपये में। और ये वॉशरूम है जिसमें गीज़र लगा हुआ है।
अगर मंदिर से होटल की दूरी की बात करें तो लगभग सात सौ मीटर के आसपास है। अगर आप अपनी गाड़ी लेकर आ रहे हैं तो आप इस होटल में रुक सकते हैं, काफ़ी अच्छा होटल था। तो दोस्तों हमारा प्लान था सुबह जल्दी उठकर दर्शन करने का, लेकिन रात को तीन या चार बजे तक हम सो पाए, तो उठने में थोड़ा देर हो गई। नौ बजे तक हम रेडी हो पाए। अब निकले दर्शन करने के लिए, क्योंकि टाइम हो चुका है, दस बज चुके हैं सुबह। हमने अपनी कार को एम सी डी की पार्किंग में लगा दिया था। यहाँ पे काफ़ी सारी और भी पार्किंग है, तो वहाँ भी आप लगा सकते हैं। हमसे सौ रुपये कुछ चार्ज लिया था।
तो भाई सुबह के दस बजे रखे हैं और हम जा रहे हैं दर्शन करने। पहले जाएंगे कुंड में, कुंड के बाद फिर हम जाएंगे श्याम बाबा के दर्शन करने के लिए। ये पतली पतली गलियों में से प्रसाद की आपको काफ़ी सारी दुकानें मिल जाएंगी, वहीं पे जूते चप्पल आप रख के प्रसाद ले सकते हैं। अभी shyam kund की ओर जा रहे हैं, पहुँच गए प्राचीन shyam kund पे। तो भाई हनुमान जी के दर्शन करने के बाद नीचे स्टेयर से उतर के shyam kund आ जाएगा।
एक बार सभी भक्त कमेंट्स में jai shree shyam जी जरूर लिखें।
shyam kund नीचे से स्टेयर्स पे से जाके।
तो दोस्तों आपको श्री खाटू श्याम जी की मान्यता के बारे में बताता हूँ। श्री खाटू श्याम जी का शीश जिस धरा के भाग से अवतरित हुआ था वो shyam kund के नाम से जाना जाता है। ऐसा माना जाता है कि इस कुंड में श्याम भक्त सच्चे मन से एक डुबकी लगा ले तो वो अपनी बुराइयों से दूर और अच्छे शरीर का धनी हो जाता है। इसलिए आप जब भी खाटू श्याम जी बाबा के दर्शन करने आओ तो shyam kund में डुबकी जरूर लगाना।
तो ये रास्ता भाई मंदिर में अंदर जाने का। अंदर कर ले। जय श्याम बाबा। तो इतनी लंबी लाइन लगी हुई है अभी आगे तक। Shree shyam बाबा श्याम हमारा।
दोस्तों अगर आप कभी भी दर्शन करने के लिए लाइन में लग रहे हैं तो आप लेफ्ट साइड वाली लाइन में लगें, वहाँ से आपको बिल्कुल पास से दर्शन होंगे श्याम बाबा जी के। Jai shree shyam. दोस्तों काफ़ी अच्छे से दर्शन हो गए श्याम बाबा के, बिल्कुल पास से दर्शन हुए थे। और प्रसाद आप जो भी चढ़ाते हैं वो बिल्कुल लाइन में ही आपको जगह दिख जाएंगी प्रसाद चढ़ाने की, वहीं चढ़ाएं। इसे प्रसाद को या फूल को फेंके ना।
भाई दर्शन करने के बाद अब निकल के आए पारिक रेस्टोरेंट। यहाँ की फेमस कचौड़ी और कढ़ी या फिर समोसा कढ़ी ले सकते हैं आप। बराबर की दुकान से आपको यहाँ से टोकन लेना पड़ेगा, जो कि पंद्रह रुपये की एक है कढ़ी कचौड़ी। ये रेट लिख रखे हैं, आप देख लेना।
तो भाई खाटू श्याम से भी घर की ओर जा रहे थे, तो श्री माधोपुर और अजीतगढ़ के बीच में ये मंदिर पड़ा है डूंगरू करके। और यहाँ से व्यू देखो कितना अच्छा आ रहा है। थोड़ी सी स्टेयर्स चढ़नी है मुश्किल से, पचास साठ जाओगे आप, मुश्किल से पाँच मिनट में चढ़ लोगे। ऊपर चढ़ के और थोड़ा ऊपर चढ़ना है, दिखाता हूँ मैं अभी आपको ऊपर चल के। तो वही है श्री डूंगरी बालाजी का मंदिर, और यहाँ से इतना अच्छा व्यू आ रहा है पूरा।
अगर आप अपने व्हीकल से हैं और श्याम बाबा जी के दर्शन करके निकल रहे हैं तो रास्ते में ही आपको ये मंदिर देखने को मिलेगा, जहां आप आधा एक घंटा यहां पर बिता सकते हैं।
तो दोस्तों अगर आप खाटू श्याम के दर्शन करने आ रहे हैं तो यहाँ डूंगरी पे भी ज़रूर आए। बालाजी डूंगरी पे दर्शन करने काफ़ी अच्छा व्यू आ रहा है यहाँ से। थोड़ी सी स्टेयर्स चढ़नी पड़ेंगे आपको, जो कि पाँच मिनट में आप चढ़ जाओगे, और वहाँ से कुछ ऐसा व्यू नज़र आएगा आपको।
तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं जल्द अगली वीडियो में। Jai shree shyam दोस्तों।